हेलो क्लास, वेलकम बैक बच्चों। लो प्यारे बच्चों, स्टार्ट कर रहे हैं नया लेक्चर। बाबू कल हमने inventory turnover ratio देख ली थी, आज बेटा बची हुई सभी टर्नओवर रेशो एक बार देख लेते हैं, समझ लेते हैं बेटा कि ये टर्नओवर रेशो क्या बताती हैं, और फिर बेटा आगे बढ़ाएंगे बात को, इस पर बेस्ड क्वेश्चन करेंगे। ठीक है जी बेटा, आज हम सेकंड टर्नओवर रेशो पढ़ने जा रहे हैं बेटा, trade receivables turnover ratio. Trade receivables turnover ratio. लो जी बेटा देखते हैं ये रेशो क्या बताती है। बेटा इसका फॉर्मूला है net credit revenue from operation, net credit revenue from operation upon average trade receivable. Star on दस, डबल स्टार ऑन दस, और बेटा समझते हैं जरा इस चीज को अच्छे से। बाबू पहले डबल स्टार की बात करते हैं, एवरेज ट्रेड रिसीवेबल क्या होते हैं। बेटा ट्रेड रिसीवेबल में दो चीजें आती हैं, चैप्टर वन याद करो, एक डेटर और एक बीआर। ठीक है जी, अगर मुझे एवरेज ही निकालनी है तो बेटा इसका मतलब है ओपनिंग डेटर प्लस बीआर, ये दोनों ओपनिंग के लो, और बेटा यही दोनों चीजें क्लोजिंग की लो, और बेटा डिवाइडेड बाय टू एवरेज निकाल दो। सबसे सिंपल बात। बाबू सिंगल स्टार डिफाइन करता हूं बेटा, अगर आप बुक्स देखोगे तो बुक्स तो सीधा बोलती है क्रेडिट रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, इसलिए ना बाद में कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है बेटा। तो बाबू मैंने सीधा सीधा लिख दिया net credit revenue from operation. Babu revenue from operation मतलब sales, credit revenue from operation मतलब क्रेडिट सेल्स, तो नेट का क्या मतलब है, सेल्स रिटर्न माइनस करके। ठीक है जी बाबू, जितनी भी मैंने क्रेडिट सेल्स करी, आउट ऑफ that जितनी भी बेटा आपके पास सेल्स रिटर्न आई वो माइनस कर देना। बड़ी सिंपल सी बात बोल रहा हूं, जितनी भी क्रेडिट सेल्स करी उस क्रेडिट सेल्स में से जितनी भी रिटर्न हुई वो क्या कर देना, माइनस कर देना, net credit revenue from operation आपके सामने होगा। ठीक है जी। दूसरी बात, पेपर फंसाएगा आपको। पेपर क्या करेगा बेटा, मैं सभी तरीके की बातें कर रहा हूं जो आगे आपको मिलने वाली है, श्रेष भाई यहीं रह जाएगी है। ठीक है जी। लो सामने देखना बेटा, मान लो क्वेश्चन कहता है सेल्स इज फाइव लाख, कहता है आउट ऑफ सेल्स या out of revenue from operation cash sales being twenty percent, और कहता है बेटा आपको सेल्स रिटर्न ट्वेंटी थाउजेंड। लो अब सामने देखना बाबू, मुझे बताओ net credit revenue from operation कैसे कैलकुलेट करोगे, फटाफट बताओ। सेल्स कितनी है, पांच लाख, कहता है जितनी भी सेल है उसमें से कैश सेल कितनी है, ट्वेंटी परसेंट, मतलब क्रेडिट कितनी है एट्टी, इसका एट्टी परसेंट मतलब चार लाख, क्रेडिट सेल्स आ गई चार लाख। मेरे को क्या चाहिए, नेट क्रेडिट सेल्स। नेट कैसे निकालो, इसने बताया कि ये क्रेडिट में से ही है, वापस नहीं बताया, पर बाबू अगर नहीं पता हो तो ये अजम्पशन लेनी पड़ेगी ये क्रेडिट सेल में से ही सेल रिटर्न है।
ठीक है जी, माइनस होगी होगी सेल्स रिटर्न। ठीक है जी, मैंने माइनस कर दी बेटा, यानी कि net credit revenue from operation is three lakh eighty thousand. कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं? किसी किसी क्वेश्चन में बेटा बहुत ज्यादा ही वॉट लगाई हुई है। मान लो बेटा कुछ नहीं दिया हुआ, सीधा ये दिया हुआ है, ये बड़े रेयर क्वेश्चन होते हैं, लेकिन पेपर में ना ऐसे टपक जाते हैं, आपसे देखते हैं कि आप कितनी अच्छे असम्पशन लोगे। सेल्स दी हुई है पांच लाख, सेल्स रिटर्न दी हुई है बीस हजार, बस ये दी हुई है। मुझे चाहिए नेट क्रेडिट सेल्स, ठीक है, सेल रिटर्न तो माइनस कर दूंगा, कोई क्रेडिट सेल तो बताए, बता ही नहीं रखी, तो अब वो सेल को ही क्रेडिट सेल मान लो, मजबूरी है ऐसे केस में, और कोई रिश्ता ही नहीं है आपके पास। ठीक है जी, अब बेटा मुद्दा उठता है ये रेशो बताती क्या है। ठीक है जी, मान लो बेटा चर्चा करते हैं, मान लो बेटा net credit revenue from operation is four lakh और मान लो मेरी ओपनिंग इन्वेंट्री है थर्टी थाउजेंड, सॉरी इन्वेंट्री होने लगा, मान लो बेटा ओपनिंग ट्रेड रिसीवेबल है थर्टी थाउजेंड और क्लोजिंग ट्रेड रिसीवेबल है फिफ्टी थाउजेंड, तो एवरेज आ गई फोर्टी। बेटा मैंने फोर्टी कैलकुलेट कर दिया, एवरेज ट्रेड रिसीवेबल रेशो का आंसर है टेन टाइम्स। कल बता दिया था सभी टर्नओवर रेशो का आंसर किसमें आएगा, टाइम्स में आएगा। रीडिंग इंपॉर्टेंट है, रीडिंग बताओ, बिल्कुल सीधी सी बात बाबू, एक टाइम पर कभी भी मैं उधार देता नहीं हूं चालीस हजार से ज्यादा। ठीक है जी, भाई ट्रेड रिसीवेबल क्या है, मेरा उधार ही तो है, ठीक है ना। बीआर को थोड़ी देर के लिए इग्नोर करो, डेटर ही सोच लो, तो मैं उधार एक टाइम पर चालीस हजार से ज्यादा नहीं देता। फिर भी बेटा उस चालीस हजार के उधार को दस बार बेचने में कन्वर्ट, दस बार सेल्स में कन्वर्ट करने में कामयाब हो जाता हूं बेटा। यानी कि एक टाइम पर मेरा उधार किसी भी इंसान के ऊपर चालीस हजार से ज्यादा नहीं होता। चालीस हजार का उधार, फिर पैसे आ गए, फिर उधार, फिर पैसे आ गए, फिर उधार, फिर पैसे आ गए, दस बार मैंने उसे सेल में कन्वर्ट कर दिया, चार लाख रुपए की सेल कर दी, और कभी भी उधार चालीस हजार से ज्यादा नहीं दिया। ठीक है जी बाबू, इससे रिलेटेड ही एक रेशो है, जैसे बेटा कल आपने एवरेज होल्डिंग पीरियड पढ़ा था बेटा, ऐसे ही एक और रेशो है इससे रिलेटेड, एवरेज कलेक्शन पीरियड। बेटा एवरेज कलेक्शन पीरियड का फॉर्मूला वही है, number of days in year divided by trade receivable turnover ratio. मेरे इस एग्जांपल में टेन, तो बाबू क्या ये थर्टी सेवन डेज। इसका मतलब समझदार तो कल वाली बात के हिसाब से ही समझ गए होंगे कि बेटा अगर आप चालीस हजार का उधार देते हो, एक बार पैसा आने में कितने दिन लगते हैं? एक बार पैसा आने में सैंतीस दिन लगते हैं, फिर उधार फिर सैंतीस दिन में आ जाता है। ऐसे करके बेटा मैं दस बार सेल कन्वर्ट कर पाता हूं, हर बार सैंतीस दिन में पैसे आ जाते हैं, यानी कि घूम फिर के वही तीन सौ सत्तर दिन, वही साल भर का समय है, यानी कि बेटा दस बार कन्वर्ट हो जाती है वो सेल में।
ठीक है जी, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं, समझ में आ रही है बेटा सारी बात? ठीक है, अगर इन्वेंट्री टर्नओवर रेशो बुद्धि में कल पढ़ी थी ना, आपको लगेगा बेटा आज मैं मजाक कर रहा हूं आपके साथ, इतना इजी होगा ये। ठीक है जी, पढ़ाएं बात को आगे। बाबू एक नेक्स्ट रेशो की बात करते हैं बेटा। नेक्स्ट रेशो है बेटा ट्रेड पेबल टर्नओवर रेशो, बिल्कुल इससे रिलेटेड है, कुछ खासी चर्चा नहीं है। ट्रेड पेबल टर्नओवर रेशो नाम से समझ में आ रहा है बेटा। Net credit purchases, net credit purchases divided by average trade payable, divided by average trade payable, star double star. Babu single star बेटा, out of total purchases cash purchases को माइनस कर लेना तभी क्रेडिट परचेसेस निकलेंगी, उसमें से बेटा परचेज रिटर्न माइनस कर लेना तभी नेट क्रेडिट परचेसेस निकलेंगी। ठीक है जी, जो भी बात बोली बिल्कुल उनका उसका उल्टा ही बोला। डबल स्टार बेटा ट्रेड पेबल में क्या दो चीजें आती हैं, क्रेडिटर और बीपी, यानी कि ओपनिंग क्रेडिटर्स और बीपी बाबू प्लस क्लोजिंग क्रेडिटर्स और बीपी डिवाइडेड बाय टू, ऐसे एवरेज कैलकुलेट करेंगे। ठीक है जी, रेशो क्या बताएगी, घूम फिर के वही बात है बेटा। अगर मैं ये बोलूं बेटा ये तीन लाख साठ हजार है और ये नब्बे हजार है, बाबू answer is five times. Reading is important कि किसी भी टाइम पर मेरा उधार, ठीक है ना, मैंने जो उधार लिया होता है वो नब्बे हजार से ज्यादा नहीं लिया होता। एवरेजली मैंने क्रेडिटर का नब्बे हजार ही देना होता है एक टाइम पर, और तब भी बेटा मैं तीन लाख साठ हजार की परचेस कर जाता हूं, यानी कि बेटा चार बार तो कर ही लेता हूं ना कन्वर्ट, यानी कि नब्बे हजार का उधार लिया, फिर उतार दिया, फिर उधार लिया, फिर उधार दिया, फिर उधार लिया, फिर उतार दिया और फिर उधार लिया। तीन लाख साठ हजार रुपए की परचेस कर लेता हूं नब्बे नब्बे हजार का। मुझे कभी भी नब्बे हजार से ज्यादा का उधार मिलता भी नहीं, तब भी तीन लाख साठ हजार की परचेस कर लेता हूं, यानी यानी कि चार बार कन्वर्जन तो कर ही रहा हूं ना बेटा उस फैसिलिटी का जो मुझे मिल रही है। ठीक है जी, और बाबू इससे ही बिल्कुल रिलेटेड रेशो है average payment period, number of days in a year divided by बेटा average sorry trade payable turnover ratio, इस एग्जांपल के हिसाब से फोर, यानी कि आंसर इज 92 डेज, यानी कि बेटा एक बार आप पेमेंट करने में बानवे दिन लगाते हो, नब्बे हजार का उधार मिला बानवे दिन में पेमेंट हो गई, फिर मिला फिर बानवे दिन में पेमेंट, फिर मिला फिर बानवे दिन में पेमेंट, और चौथी बार मिला फिर बानवे दिन में पेमेंट, यानी कि टोटल चार बार तो आपने परचेस करी नब्बे नब्बे की, वही एग्जांपल है, तीन साठ की टोटल परचेज हो गई, और बेटा हर बार नब्बे बानवे दिन में पेमेंट कर देते हो।
ठीक है जी, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं? रीड किया जा रहा है, समझ में आ रहा है सब कुछ बाबू? इसके बाद अब रेशो ना बहुत हल्की होनी शुरू हो जाती है बेटा, और पेपर में आती भी कम है। चलो खैर, लेकिन मेरा वो मुद्दा नहीं है बेटा, आए कि नहीं आए। वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशो, मुझे वैसा लगता है जो टर्नओवर रेशो में जो शुरू की तीन पढ़ ली, आना वहीं से कुछ चाहिए। ठीक है जी बाबू, वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशो, ये रेशो क्या बताती है बेटा? बाबू रेशो का फॉर्मूला है नेट सेल्स, मतलब net revenue from operation. Net revenue from operation का मतलब शायद सब समझते होंगे बेटा, सेल माइनस सेल रिटर्न। मैंने कैश की बात नहीं करी, मैंने उधार की बात नहीं करी, ठीक है जी, बस sales minus sales return upon working capital. Working capital का मतलब ही सब समझते ही है बेटा, ठीक है ना जी। बाबू अगर ये रेशो मान लो ऐसे है, आंसर is six times. Reading बताएगा कोई मुझे कोई करके कि किसी भी टाइम बेटा आपकी वर्किंग कैपिटल पचास हजार से ज्यादा नहीं होती। आपको पता है ना वर्किंग कैपिटल क्या होता है? वो पैसा जो डे टू डे ऑपरेशन में लगा हुआ है, वो पैसा जो स्टॉक डेटर में फंसा हुआ है, वही वर्किंग कैपिटल है। और तब भी बेटा आप उस वर्किंग कैपिटल को छह बार सेल में कन्वर्ट कर देते हो, छह बार। तो वो वर्किंग कैपिटल में सबसे मेजर पोर्शन पता है किसका होता है? इन्वेंट्री का, सबसे मेजर पोर्शन। यानी कि घूम फिर के आप ऐसा सोच सकते हो कि किसी भी टाइम पर मेरी इन्वेंट्री पचास हजार से ज्यादा नहीं होती, और तब भी बेटा मैं उसको छह बार कन्वर्ट कर देता हूं सेल में। पचास हजार की इन्वेंट्री आती है, बेचता हूं, फिर खरीदता हूं, फिर बेचता हूं, फिर खरीदता हूं, फिर बेचता हूं, छह बार बेच देता हूं। आपको पता है बेटा एक्टिविटी और टर्नओवर रेशियो क्या बताती है? मैंने पहले दिन बताया था कि how efficiently firm is able to convert it resources into the sales, कि कितने एफिशिएंटली फर्म अपने रिसोर्सेज को यूज कर रही है, सेल्स में कन्वर्ट कर पा रही है। देख लो फर्म कितने अच्छे से रिसोर्सेज को यूज कर रही है। रिसोर्सेज सिर्फ पचास हजार है फर्म के पास, तब भी छह बार सेल में कन्वर्ट कर देती है। पता लग रहा है ना फर्म कितने अच्छे से इस्तेमाल कर रही है अपने रिसोर्सेज का, कितने अच्छे से सेल में कन्वर्ट कर पा रही है। क्लियर है बेटा बात? कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं? बाबू दो रेशो नई ऐड हुई थी लास्ट ईयर, अब उसकी चर्चा बेटा। बाबू एक है net assets turnover ratio, net assets turnover ratio. बाबू अगेन फॉर्मूला बड़ा सिंपल है, net sales upon net assets. Net assets क्या होती है बेटा? Non current assets plus current assets minus current liability, यानी कि पूरी एसेट साइड और माइनस कर दो करंट लाइबिलिटी, ठीक है जी। या अगर आप कहना चाहो, बहुत समझदार हो तो आप समझ सकते हो बेटा यही तो कैपिटल एम्प्लॉयड होती है। खुद सोचो, इधर देखना मेरी तरफ बाबू, लाइबिलिटी साइड मेरे पास शेयर होल्डर फंड है, और क्या है नॉन करंट लाइबिलिटी, और क्या है current liability, asset side non current assets और करंट एसेट्स। अगर मैंने ये बोला नेट एसेट्स क्या होती है, non current assets plus current assets minus current liability, तो बेटा ये तीनों चीजें किसके बराबर होंगी? इन दोनों की तो बराबर होगी। और अगर याद हो ये बेटा इक्विटी है और ये डेट है, debt plus equity capital employed की तो बराबर होता है।
ठीक है जी। और अगर मैं बोलूं बेटा ये रेशो ऐसे है, नेट सेल्स पांच लाख और बेटा ये है दो लाख, नेट एसेट्स, आंसर है रेशो का 2.5 टाइम्स। मतलब भैया धंधे में पैसा लगा हुआ है ढाई लाख रुपए और उस ढाई लाख सॉरी दो लाख रुपए, और मैं दो लाख से क्या करता हूं, पांच लाख की तो सेल ही कर देता हूं। यानी कि कितने अच्छे से अपनी रिसोर्सेज को यूज कर रहा हूं, ढाई बार तो सेल में कन्वर्ट कर देता हूं अपने टोटल रिसोर्सेज को। ठीक है ना जी। बाबू एक आखिरी बात बहुत ज्यादा ही सिंपल है, net fixed assets turnover ratio. Books में बेटा फिक्स्ड एसेट्स टर्नओवर रेशियो भी लिखा जाता है, कोई दिक्कत नहीं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बाबू फॉर्मूला वही है, net sales upon net fixed assets. Net fixed assets का मतलब क्या है बेटा, fixed assets minus depreciation. Fixed assets में से डेप्रीसिएशन माइनस करने के बाद जो आएगा वो नेट फिक्स्ड एसेट्स है। घूम फिर के बेटा अगर मैं फिर वही बात बोलूं, अगर ये रेशो पांच लाख रुपए है और बेटा अपॉन में वो जो टर्म है बेटा ये समझ लो, कुछ भी समझ लेते हैं, एक लाख रुपए, तो रेशो का आंसर फाइव टाइम्स। मतलब भैया कितने अच्छे से अपने रिसोर्सेज को यूज कर रहा हूँ, सेल में कन्वर्ट कर रहा हूँ। फिक्स्ड एसेट्स में पैसा कभी भी बेटा एक लाख से ज्यादा नहीं होता, तब भी पांच बार सेल में कन्वर्ट कर देता हूँ। यानी कि घूम फिर के इन सारी रेशो का एक ही ऑब्जेक्टिव है कि हम अपने रिसोर्सेज को कितने अच्छे से यूज करिए, कितनी ज्यादा सेल में कन्वर्ट कर पा रही है। ये तीनों एक दूसरे से बिल्कुल बिल्कुल सिमिलर हैं, इसलिए मैंने सोचा ही था मैं एक स्लाइड में करूंगा इन तीनों को। ठीक है जी, फिर भी बता देता हूं बेटा ये तीनों लीस्ट इंपॉर्टेंट है। और जो शुरू की तीन है बेटा, इन्वेंट्री टर्नओवर पे आपने सारे क्वेश्चन कर लिए, ट्रेड रिसीवेबल पे भी दस बारह क्वेश्चन है बुक में, ट्रेड पेबल पे भी पांच छह क्वेश्चन है, इन पर बेटा टोटल में क्वेश्चन बहुत कम है। समझ में आती है बेटा बात? अभी बता देता हूँ, सिक्सटी एट तक कर चुके हो ना, नाइनटी वन या नाइनटी टू तक हो जाएंगे, अभी देख लेते हैं बेटा कहाँ तक हो जाएंगे। ठीक है ना, ट्वेंटी फोर है, है तो ट्वेंटी फोर मिनट्स के ही। ठीक है जी, कल आएंगे बेटा, चर्चा शुरू करेंगे प्रॉफिटेबिलिटी रेशो की। अभी मैं आपको बताता हूँ क्या कर रहे हैं, रखते हैं आज के लिए इतना ही है, बाय बाय।